Subscribe now and press the bell icon.
नमस्कार दोस्तों AMU क्लास में फिर से आपका एक बार स्वागत है और मैं आपका अपना दोस्त लेकर आ रहा हूँ यूपी बोर्ड स्पेशल, जिसके दो वीडियो मैंने आपके ऑलरेडी डाल चुके हैं। ये हमारा तीसरा वीडियो है AMU CLASSES पे यूपी बोर्ड स्पेशल विज्ञान के वेरी इंपॉर्टेंट आंकिक प्रश्न जो आपको दिलाएंगे इस बार की बोर्ड की परीक्षा में शत प्रतिशत सफलता। इसके लिए आपको अपने चैनल AMU CLASSES पे आना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल आइकन दबाना पड़ेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये जो है मैंने अपने चैनल पे स्पेशल ये अलग से चला रहा हूँ मैं यूपी बोर्ड स्पेशल। खासकर आपके पास जो है डेढ़ महीने बचे हैं लगभग, और इस डेढ़ महीने में अगर आप न्यूमेरिकल को अच्छे से देख लेते हैं पूरे विज्ञान के, तो समझ लीजिए कि थियरी से भी बेहतरीन होते हैं। एक दो क्वेश्चन लॉन्ग में आते हैं और इसमें लगाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट की ज़रूरत पड़ेगी। दस मिनट से ज़्यादा मेरे ख्याल से नहीं ज़रूरत पड़ेगी, आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो मैथमेटिक्स का, तो आपको जो है पूरा का पूरा नंबर भी मिल जाएगा और इसमें किसी राइटिंग, राइटिंग की झंझट भी नहीं रहेगी। दोस्तों आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा और आपका समय भी बच जाएगा अगला क्वेश्चन लिखने के लिए। तो चलिए देर ना करते हुए क्वेश्चन नंबर दस तक मैंने दिया था और आज मैं आपको फिर पाँच क्वेश्चन और देने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर ग्यारह से। ठीक है दोस्तों, तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं। सवाल है क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने, पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले दर्पण अवतल है के सामने तीस सेंटीमीटर की दूरी पर दो सेंटीमीटर लंबी एक वस्तु रखी है। तीस सेंटीमीटर की दूरी पर है और दो सेंटीमीटर वो वस्तु लंबी है, यानी अवतल दर्पण जो है वो फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर का है, तीस सेंटीमीटर की दूरी पर है और दो सेंटीमीटर वो वस्तु लंबी है दोस्तों। तो बनाने, बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति, आकार और प्रकृति ज्ञात कीजिए, ये कह रहा है दोस्तों। तो आइए सॉल्यूशन पे चलते हैं। तो चलिए दोस्तों प्रश्न के अनुसार पहले चलते हैं और जो जो प्रश्न में है सबसे पहले हम उसको लिखते हैं। कह रहा है पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी, यानी एफ का मान उसने दे रखा है और चूंकि ये दर्पण अवतल है तो इसलिए एफ जो है माइनस पंद्रह सेंटीमीटर होगा, एफ माइनस में होगा। ये आपको पहले वीडियो में मैंने बता दिया है। आगे देखिए कह रहा है तीस सेंटीमीटर की दूरी, दूरी तीस सेंटीमीटर है, यानी u is equal to minus तीस सेंटीमीटर, इसको भी उसने ऑलरेडी दे रखा है दोस्तों। ठीक है, अगला कह रहा है दूरी पर दो सेंटीमीटर लंबी एक वस्तु रखे है। दो सेंटीमीटर दूरी पर, तीस सेंटीमीटर की दूरी पर दो सेंटीमीटर की वो वस्तु है जो रखी हुई है, यानी कि ओ बराबर दिया है, आवर्धन क्षमता में जो आता है ये ओ बराबर दो सेंटीमीटर दे रखा है दोस्तों। भी हमें पता नहीं है, सबसे पहले हमको भी निकालना है। तो भी के लिए आपको सबसे पहले आपको फार्मूला अपना इस्तेमाल करने का, और आपको फार्मूले को ये है one upon F equal to one upon V plus one upon U. देखिएगा कभी कभी ये यहाँ इधर उधर भी होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, एफ बराबर के इधर है से। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब सॉल्व करते हैं और आपको जो है स्टेप बाय स्टेप रखते हैं। वन अपान एफ का मान माइनस पंद्रह रख लीजिए, बराबर वन अपान भी आपको निकालना ही है, ठीक है, और माइनस एक बट्टे तीस, ये प्लस है, चूँकि यहाँ पंद्रह तीस माइनस में है तो इसलिए प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। तो one upon V equal to, ये देखिए ये पंद्रह जो है उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, ठीक है, ये पंद्रह जब उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं वन अपान थ्री तीस माइनस एक बट्टे पंद्रह, क्योंकि जब ये प्लस में हो जाएगा, चाहे इसी को उधर लेके आइए, तो ये जब उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये माइनस है तो माइनस वाला ही हिस्सा बचेगा, तो उसको बीच में कर लिया, तो वन अपान तीस माइनस वन अपान पंद्रह, ठीक है दोस्तों। तो चलिए एलसीएम ले लेते हैं, पंद्रह और तीस का एलसीएम आपका तीस होता है, तीस एकम तीस एक होगा, माइनस पंद्रह दूना तीस दो होगा, तो one upon V equal to हो जाएगा माइनस एक बट्टे तीस, तो we equal to क्या हो जाएगा माइनस तीस सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। ये देखिए भी का मान निकल के आ गया, जो भी हमको यहाँ निकालना था वो भी हमारा आ चुका है दोस्तों। तो इससे क्या होगा कि चूंकि दर्पण जो क्या है अवतल दर्पण है, तो प्रतिबिंब जो बनेगा वो दर्पण के सामने तीस सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा, तीस सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा, ठीक है दोस्तों। प्रतिबिंब जो बनेगा वो दर्पण के सामने हमारे तीस सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा, ठीक है। अब आइए इसमें एक और चीज़ है ओ बराबर, तो आपको पता ही है आवर्धन क्षमता बराबर आपका होता है I upon O equal to minus V upon U. ये फार्मूला आप पहले ही जानते हैं, आवर्धन एम बराबर ये भी होता है, उतना बराबर ये होता है। तो क्या हो जाएगा आपका, ये देख लीजिए, आई आपको पता ही नहीं है लेकिन ओ आपको पता है दो, आपने ऑलरेडी दो मीटर रखा है, ठीक है, और बराबर आपका ये हो जाएगा माइनस we का मान अभी भी आपने निकाला है माइनस तीस, और यू का मान आपका माइनस तीस पहले से है, तो ये कट के हो जाएगा वन, माइनस माइनस प्लस हो गया तो वन हो गया, ठीक है दोस्तों। तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, तब I is equal to आपका हो जाएगा दो सेंटीमीटर, दो बच गया, तिर्यक गुणा करेंगे तो दो सेंटीमीटर हो गया दोस्तों। ये हो गया आपका आई का मान, ठीक है। तो दोनों चीज़ें देखिए निकल के आ गई, तो ये दूरी बनेगी तीस सेंटीमीटर की दूरी पर, और आपका ये जो प्रतिबिंब की जो लंबाई होगी वो कितना होगी, दो सेंटीमीटर होगी। और कह रहा कि प्रकृति कैसी होगी इसकी, प्रतिबिंब की स्थिति और आकार पता चल गई, उसकी प्रकृति कैसी होगी, तो चूंकि ये दो सेंटीमीटर की दूरी पर है तो इसलिए इसकी प्रकृति जो होगी वो होगी वास्तविक, चूंकि अवतल दर्पण है तो वो वास्तविक होगी और उल्टा भी होगी, वास्तविक और उल्टा होगी इसकी, ठीक है। तो बताइएगा दोस्तों कि ये मेरा सवाल कैसा लगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगले सवाल की तरफ आएगा दोस्तों, हमारा अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर बारह।
वायु के सापेक्ष किसी द्रव का क्रांतिक कोण 45 डिग्री है तो उस द्रव का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। वायु के सापेक्ष किसी द्रव का क्रांतिक कोण 45 डिग्री सेंटीग्रेड है, उस द्रव का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता होगा इसका फार्मूला एक है, Science में आपने पढ़ा होगा कि वायु के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष, ठीक है दोस्तों, द्रव का अपवर्तनांक बराबर होता है वन अपान साइन सी, ये होता है फार्मूला। ठीक है दोस्तों, तो वायु के सापेक्ष क्रांतिक कोण ऑलरेडी उसने दे रखा है क्रांतिक कोण 45 डिग्री, तो वो साइन सी की जगह रख दिया जाएगा, तो वन अपान साइन 45 डिग्री। ठीक है दोस्तों, और साइन 45 डिग्री का मान क्या होता है, ये वन होगा, साइन 45 का मान होता है वन अपान रूट टू। तो जब ये सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा रूट टू, यही आपका आंसर हो जाएगा। बहुत छोटा है लेकिन बहुत ही अपने आप में धमाकेदार है दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। चलिए दोस्तों, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह, इस सीरीज का तीसरा सवाल कह रहा है कि पाँच दशमलव जीरो सेंटीमीटर लंबाई का कोई बिंब तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण, दर्पण जो है उत्तल है, के सामने 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है। प्रतिबिंब की स्थिति, आकार, स्थिति, प्रकृति और साइज ज्ञात कीजिए। पाँच सेंटीमीटर लंबा है वो कोई बिंब है जो 30 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है। तो सबसे पहले प्रश्न के अनुसार जो चीज़ें हमारे पास हैं पहले वो हम नोट कर लेंगे, फिर उसके बाद सवाल को हल करेंगे। सबसे पहले हमारा यू दिया है दूरी 30 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। ठीक है दोस्तों, तो आपका ये हो जाएगा माइनस बीस सेंटीमीटर। दूसरा आपका देखिए दे रखा है आर, आर बराबर दिया है 30 सेंटीमीटर, तो इससे हम एफ निकाल लेंगे, एफ बराबर आर बाई टू होता है, तो ये आपका निकल के आ जाएगा पंद्रह। और चूंकि ये देखिएगा उत्तल दर्पण है ना कि अवतल दर्पण है, तो इसलिए ये प्लस में ही रहेगा, ध्यान दीजिएगा एफ का मान प्लस में रहेगा क्योंकि दर्पण हमारा उत्तल दर्पण है। तो u और v, u और f आ गया, तो इससे हम जो है सबसे पहले v को निकाल लेंगे दोस्तों। तो फार्मूला आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है, सीधे मैं भर दे रहा हूँ। One upon F plus one upon minus बीस is equal to one upon plus पंद्रह, ये पंद्रह प्लस में है तो one upon V is equal to one upon ये आपका पंद्रह हो जाएगा और ये आपका प्लस हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, जब उधर ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, इसका एलसीएम निकाल लीजिए, बीस और पंद्रह का एलसीएम होता है साठ, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह चौको साठ चार, बीस तिहाई साठ तीन और चार तीन सात बट्टे साठ हो जाएगा। तो भी बराबर तब क्या हो जाएगा दोस्तों, साठ बट्टे सात। अब काट लीजिए, भी बराबर सात से काट लीजिए तो <clears throat> सात आठ छप्पन आठ और दशमलव यहाँ हो जाएगा पाँच सात सेंटीमीटर। ये देखिए भी का मान आ गया, ठीक है, हमारा भी का मान आ गया। अब इसमें एक और चीज़ दिया है, देखिएगा पाँच दशमलव पाँच दशमलव जीरो सेंटीमीटर लंबा है, यानी कि यहाँ हम कर दे रहे हैं, यानी कि हमको साइज बताना है, यानी आवर्धन क्षमता पे चलना है हमको। तो यम बराबर होता है एक एच वन और एच टू, क्योंकि एक लंबाई दे रखा है तो अब एच वन एच टू मानेंगे उसको हम माइनस भी अपान यू मान लेंगे दोस्तों, ठीक है, आप समझिएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ H two upon H one मान लेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, आप मान भर लीजिए, एक एच का मान उसने ऑलरेडी दे रखा है, एच टू बराबर यहाँ पाँच दे रखा है, एक आपने अभी अभी आठ दशमलव पाँच सात निकाला है और दूसरा बीस आपका मान पहले से है। अब जो है आप ट्रांसफ़र कर लीजिए, ट्रांसफ़र करना आपको आता ही होगा कि एच टू बराबर तब क्या हो जाएगा, तिर्यक गुणा करेंगे तो आठ, यहाँ देखिए दिखाई नहीं दे रहा है आपको, आठ दशमलव पाँच सात गुणे पाँच हो जाएगा और बट्टे दोस्तों बीस हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा थोड़ा, यहाँ बीस हो जाएगा, ठीक है, इधर आ जा रहे हैं, यहाँ देख लीजिए वो बीस हो जाएगा। तो एच टू बराबर आपका हो जाएगा, जब काटेंगे तो दो दशमलव एक सात पाँच सेंटीमीटर, यह आपका दूसरा वाला आंसर हो जाएगा। और यही होगा प्रतिबिंब, क्या होगा, अब देखिएगा ये प्लस में आया है, चूंकि दर्पण हमारा क्या है, उत्तल दर्पण है, तो इसलिए प्रतिबिंब जो है आभासी बनेगा। प्रतिबिंब जो हमारा बनेगा वो आभासी बनेगा दोस्तों, सीधा बनेगा, ठीक है। और क्या होगा, और जो होगा वो देख लीजिए दो दशमलव एक सात ऊंचा होगा, दो दशमलव एक सात यही जो आपने निकाला है पाँच ऊंचा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो बताइएगा आपको सवाल मेरा समझ में आ रहा होगा तो कैसा लगा, और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। तो अगला क्वेश्चन ये है दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन दोस्तों हमने लिया है वो लेंस से लिया है, दो क्वेश्चन लेंस से इसमें लिया है, ताकि आगे शुरू करने से पहले दो क्वेश्चन लेंस का बता सकूं, और इसी से जुड़ के आगे जो है वीडियो में लेंस से संबंधित क्वेश्चन अब आने लगेंगे आपको, ठीक है दोस्तों। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ, देख लीजिएगा। और क्वेश्चन नंबर चौदह आपका कह रहा है कि दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से बीस सेंटीमीटर दूर दस सेम दस सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती रखी गई है। दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला उत्तल लेंस है लेंस है, ध्यान दीजिएगा। बीस सेंटीमीटर दूर दस सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती रखी गई है। लेंस से बने मोमबत्ती के प्रतिबिंब की, लेंस से मोमबत्ती के प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा लंबाई ज्ञात करना है। उस लेंस से जो मोमबत्ती की प्रतिबिंब बन रही है, यानी स्थिति जो बन रही है प्रतिबिंब में, प्रकृति और लंबाई जो बन रही है, वो आपको निकालना है दोस्तों। ठीक है, चूँकि ये लेंस है तो ध्यान दीजिएगा, अब जो फार्मूला लगेगा वो माइनस वाला लगेगा। ठीक है, क्योंकि ये लेंस है ना कि दर्पण है। तो चलिए पहले जो दिया है सोल्यूशन में वो पहले हम लिख लेते हैं। फोकस दूरी उसने दे रखा है, ठीक है दोस्तों, एफ बराबर दस सेंटीमीटर। क्यों होगा? क्योंकि ये उत्तल लेंस है, अब चूँकि उत्तल है तो प्लस में ही होगा। ठीक है, दूरी दे रखा है बीस सेंटीमीटर दूर, तो यू बराबर आपका हो जाएगा माइनस बीस सेंटीमीटर। ठीक है, और भी हमको पता नहीं है अब इसमें, वही भी निकालना है। तो फार्मूला अब जो लगेगा वो लगेगा आपका one upon F equal to one upon V minus one upon U. दोस्तों ये वाला फार्मूला लगेगा, ये लेंस के लिए है और वो दर्पण के लिए था, ये लेंस के लिए फार्मूला है और सवाल भी हमारा लेंस का ही है, इसलिए हमने फार्मूला जो है लिख दिया है, लेंस का लगेगा। तो ठीक है, अब फार्मूले में आप भर लीजिए अपने मान को, बिल्कुल इसी तरह से वन अपान एफ यानी वन अपान दस बराबर वन अपान भी निकालना ही है, और ये माइनस है, माइनस बीस है, और ये ऑलरेडी जो है ये देखिएगा ये माइनस हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, वन अपान भी और ये माइनस देखिए, ये माइनस इसका है और वन अपान ये माइनस बीस इसका है। अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो one upon ten equal to one upon V plus one upon twenty हो जाएगा दोस्तों। ये माइनस और ये माइनस बन के प्लस हो जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। One upon V is equal to आपका क्या हो जाएगा, एक बट्टे दस, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा माइनस एक बट्टे बीस। अरे इस एक बट्टे बीस को उधर ले गया, दस पहले से है, एक बट्टे बीस को उधर ले गया, वन अपान भी बराबर। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। तो one upon V is equal to हो जाएगा, एलसीएम ले लीजिए, दस और बीस का एलसीएम बीस ही होता है, दस दूना बीस दो, और बीस एक बीस एक, तो माइनस करेंगे तो एक बचेगा, तो भी इक्वल टू बचेगा बीस सेंटीमीटर। ये हो गया दोस्तों भी का मान।
ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, ये तो अभी भी का मान निकला है। अब हमसे एक चीज़ उसमें और पूछा है, दस सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती रखी है, लंबी है, ध्यान दीजिएगा, यानी हमको सीधे आवर्धन क्षमता में चला जाना है। यम बराबर आई अपान ओ is equal to, यहाँ जो लेंस के लिए जो फार्मूला होता है उसमें भी अपान यू होता है, माइनस नहीं होता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लेंस के लिए जो फार्मूला होता है आवर्धन क्षमता का, उसमें भी अपान यू होता है और उसमें माइनस नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो भर लीजिए मान उसका आई और 10 सेंटीमीटर लंबी दिया है तो लंबाई के लिए ओ का यहाँ हो जाएगा 10 बराबर। अब यहाँ देख लीजिए भी का मान आपने निकाला है पहले ही 20 और यू का मान आपने ऑलरेडी रखा है 20। ठीक है दोस्तों, माइनस है देखिएगा, माइनस बीस। अब इससे इसको काटते हैं, ठीक है, तो यहाँ होता है माइनस एक। तो अब तिर्यक गुणा करेंगे तो आई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस दस सेंटीमीटर। एक ये निकल के आ गया, एक ये हुआ, एक ये हुआ, दो चीज़ें निकल के आ गई। अब हमसे जो चीज़ पूछा है इस पे हम क्लियर कर लेंगे। देखिएगा एक प्लस में आया है और एक माइनस में आया है। तो जो हम इसकी बात जो कहने वाले हैं, जो हम बात कहेंगे वो क्या कहेंगे दोस्तों, कि सबसे पहले हम ये कहेंगे कि जो प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की स्थिति पूछा है, प्रकृति और लंबाई पूछा है दोस्तों। तो प्रतिबिंब जो है हमारा 10 सेंटीमीटर, जो 10 आया है, ठीक है, 10 सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, लंबा होगा। उसके बाद तथा उल्टा, 10 सेंटीमीटर लंबा तथा उल्टा बनेगा प्रतिबिंब। जो हमारा प्रतिबिंब बनेगा वो 10 सेंटीमीटर लंबा बनेगा, यहाँ जो 10 यहाँ आया है पहले से माइनस में, और उल्टा बनेगा, चूंकि उत्तल दर्पण है, ठीक है, उल्टा बनेगा। और उसके बाद वास्तविक, वह वास्तविक, वह वास्तविक होगा। यही सिचुएशन है हमारी, बस ये तीनों बातों की सिचुएशन यही है दोस्तों। तो बताइएगा दोस्तों आपको कैसा लगा ये सवाल और इसको समझ में आया कि नहीं, चूँकि ये मैंने लेंस से लिया है। एक और क्वेश्चन इसी लेंस पे लेता हूँ उदाहरण के रूप में, फिर उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन, ये भी लेंस से है और बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये अपने आप में, देखिएगा। तो ये क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि एक वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा किसी पर्दे पर प्रतिबिंब तीन गुना बड़ा बनता है। एक वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा किसी पर्दे पर प्रतिबिंब तीन गुना बड़ा बनता है। यदि वस्तु और पर्दे की स्थितियां बदल दी जाएं तो उस दशा में आवर्धन कितना होगा। ठीक है, तो आइए सलूशन करते हैं।
वस्तु है, उत्तल लेंस द्वारा उसका जो प्रति पर्दे पर प्रतिबिंब बन रहा है वो तीन गुना बना बढ़ रहा है। अब कह रहा है कि वस्तु और पर्दे की स्थितियाँ बदल जाए, इसको उधर इसको उधर कर दिया जाए, तब जो है आवर्धन क्षमता की दशा क्या होगी। ठीक है दोस्तों, तो समझ में आ गया होगा आपको मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसमें आवर्धन क्षमता की ही सीधे बात किया है, क्योंकि तीन गुना है और गुना कहाँ आता है, आवर्धन क्षमता में निकल के आता है दोस्तों। ठीक है, तो सीधे सीधे हम यम बराबर, चूँकि लेंस जो है लेंस है ये उत्तल दर्पण का, तो यम बराबर भी अपान यू को अप्लाई करेंगे। और ध्यान दीजिएगा यम बराबर भी अपान अप्लाई में तीन गुना भी अपान यू, यानी यम का मान उसने तीन गुना दे रखा है, तो तीन बराबर भी अपान यू हम लिख सकते हैं दोस्तों। इसको यहाँ एक हम मानेंगे, तिरिया गुना करेंगे, ठीक है, तो भी बराबर क्या हो जाएगा, थ्री you, भी का मान निकल के यहाँ से आ गया। ठीक है दोस्तों, अब कह रहा है वस्तु तथा पर्दे की स्थितियां बदलने पर, यहाँ लिख लीजिए वस्तु तथा पर्दे की स्थितियां बदलने पर, क्योंकि वो बदलने के लिए कह रहा है हमको, तो इसलिए हम उस उसको फॉलो करेंगे। तब आवर्धन क्षमता क्या होगा, जब बदल जाएगा तो बदल जाएगा, तब क्या होगा दोस्तों, पहले तो भी अपान यू था, अब हो जाएगा यू अपान भी, बदल गया, ये उधर चला गया वो इधर आ गया, स्थितियां बदल जाएंगी तब यू अपान जो है यहाँ हो जाएगा। आपने पहले ही भी का मान निकाल रखा है थ्री you, तो यहाँ हो जाएगा थ्री you बराबर भी से भी ये काट लेंगे तो ये हो जाएगा वन अपान थ्री बट्टे में एक बट्टे तीन यम का मान। तो आवर्धन क्षमता की जो स्थिति क्या होगी दोस्तों, वो होगी एक बट्टा तीन, यानी यम बराबर मान आएगा एक बट्टे तीन दोस्तों। यही आंसर हो जाएगा आपका। आवर्धन पर्दे और स्थितियां को बदलने के बाद, वस्तु और पर्दे की स्थितियां बदलने के बाद जो आवर्धन क्षमता होगा, यही तो पूछा है, दशा में आवर्धन क्षमता कितना होगा, तो उस दशा में आवर्धन क्षमता एक बट्टे तीन होगा दोस्तों। तो दोस्तों बताइएगा ये मेरा video UP board special very important question कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपका अपना चैनल AMU classes, और शेयर करना, लाइक करना और कमेंट्स करना मत भूलिएगा दोस्तों। और इसी तरह अगर आपका सपोर्ट मिलता रहा तो मैं जो है और बढ़िया बढ़िया बोर्ड से पहले सभी क्वेश्चन आपको जो है इसी वीडियो में करा दूंगा। एक एक वीडियो में, ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा वीडियो, छोटा छोटा वीडियो बना के आपको करा दूंगा। पाँच पाँच क्वेश्चन रोज़, पाँच पाँच क्वेश्चन रोज़ अगर देखते हैं आप इस पूरे महीने, तभी भी जो है आपके लिए जो है प्लस पॉइंट काम करेगा यूपी बोर्ड। ठीक है दोस्तों, नमस्कार दोस्तों।